हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और, अ, क्लास ट्वेल्थ के लिए अच्छी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। इसी में मैं आपके लिए लेके आया हूं चैप्टर वन, और ये इसी तरह मैं क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स के सारे वीडियोस आपको दूंगा, पूरा सिलेबस कवर करूंगा और डिटेल्ड मैनर में कवर करूंगा। तो जो बच्चे बहुत अच्छी तरह पढ़ाई करना चाहते हैं वो इन डिटेल्ड वीडियो को देखें, जिससे उनको काफी हद तक फंडामेंटल्स कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए भी स्ट्रांग हो जाएंगे, खासकर नीट और जेईई मेंस के लिए। तो चलिए बात स्टार्ट करते हैं। और बोर्ड्स के लिए जो वीडियोस हैं ये स्पेशली डिजाइंड है बोर्ड्स के लिए। तो चलिए बात को शुरू करते हैं और मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरह से मैंने प्लान किया है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे chapter one Electric Charges And Fields. तो ये देखिए Electric Charges And Fields है। फुल चैप्टर का जो शेड्यूल है वो मैंने इस चैप्टर को पांच पार्ट में तोड़ दिया है, यानी इसके टोटल पांच वीडियो आएंगे। पांच वीडियो में पूरा डिटेल्ड आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। आज हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, इसको हाईलाइट किया है पार्ट वन जो आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें introduction, Electric Charge, Conductors And Insulators, Charging By Induction, Basic Properties of Charge, इस, इतनी टॉपिक्स की हम आज चर्चा करने वाले हैं। और इसी तरीके से अगला वीडियो पार्ट टू पर, पार्ट थ्री पर होता जाएगा। चलिए बात को और आगे लेके चलते हैं। और जो बच्चे ये चाहते हैं कि जो मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगा उसका उनको पीडीएफ भी मिल जाए, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Arvind Academy Telegram Channel. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। और यहां पर मैं अपलोड कर दिया करूंगा इसके पीडीएफ, जैसे आपको थोड़ा सा नोट्स के तौर पर वो मिल जाएंगे, आपका फायदा भी होगा। और एक कदम आगे बढ़ते हैं, जो बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो Arvind Academy app को डाउनलोड कर सकते हैं, उसके स्टोर सेक्शन में जाके कोर्सेज को ले सकते हैं, जहां पर मैं आपसे रूबरू होता हूं, शाम को क्लास लेता हूं, जहां पर अपने आप डाउट्स पूछ सकते हैं, कोई कंफ्यूजन है तो क्लियर कर सकते हैं। बाकी मैं पढ़ाऊंगा ही, लाइव क्लासेस होती हैं। जैसे ये बैचेस हैं, आप देखिए ये द्रोना बैच चल रहा है। आप द्रोना बैच में फिजिक्स में या मैथमेटिक्स में कहीं भी आप शामिल होना चाहते हैं, मुझसे लाइव क्लासेस के थ्रू पढ़ना चाहते हैं, जहां डाउट्स या बाकी बातें आप, अ, कंफ्यूजन क्लियर कर लेंगे, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं द्रोना बैच। ये कहां मिलेगा? Arvind Academy app पे मिलेगा। और Arvind Academy app का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, स्टोर सेक्शन में जाकर आप ले सकते हैं। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और आज आते हैं अपने टॉपिक पर। तो आज का टॉपिक, जैसे हमने देखा था कि कई पार्ट वन है, कई टॉपिक्स को मिला के, तो शुरुआत होती है Frictional Electricity की। जो Frictional Electricity क्या है, जब बहुत पहले जब डेवलपमेंट नहीं हुआ था उस समय जब ये देखा गया कि किसी भी चीज को हम रब करते हैं, कुछ पर्टिकुलर चीजें उनको रब करते हैं, तो उसके अंदर छोटे-छोटे फेदर्स को, टुकड़ों को, कुछ डस्ट पार्टिकल को अट्रैक्ट करने की क्षमता आ जाती है। उसी चीज को बोल रहे थे Frictional Electricity.
क्योंकि वो फ्रिक्शन की वजह से यानी रगड़ने की वजह से उसके अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टी डेवलप हुई कि वो हल्की चीजों को, फेदर्स को, डस्ट पार्टिकल्स को, छोटे-छोटे टुकड़ों को अट्रैक्ट करने की क्षमता रखता है। तो इसी को देखिए, the electricity developed by rubbing और फ्रिक्शन इज कॉल्ड फ्रिक्शन और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, जो फ्रिक्शन करने से डेवलप हुई है। और भी देखिए ये की नोट्स मैंने बना रखे हैं। The rubbed substance which show this property of attraction are said to have become electrified और इलेक्ट्रिकली चार्ज। जिस भी मटेरियल को आप रगड़ेंगे, फ्रिक्शन करेंगे और वो छोटी-छोटी चीजों को अट्रैक्ट करने की क्षमता रखेगा, तो हम बोलेंगे कि ये जो बॉडी है ये हमारी इलेक्ट्रीफाइड हो गई है या इस पे Electric Charge आ गया है। तो ये Frictional Electricity की शुरुआत थी। उसके आगे कुछ बातें और देखी गई। देखिए यहाँ पर Electron Naam Kaha se Aya, हर जगह इलेक्ट्रिसिटी पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन पढ़ते हैं, तो इसका बातचीत देख लेते हैं। यहाँ पर एक फोटोग्राफ लगा है, ये अंबर है। अंबर क्या होता है ये फोटो में आपको दिख रहा होगा। तो amber is a yellow resinous gum like substance found on the shores of the Baltic Sea. ये बाल्टिक सी के आसपास मिलता है, गम लाइक सब्सटेंस होता है, रेसिनस होता है। इसको आप जब वूल के साथ, जब ऊनी कपड़े या वूल के साथ रगड़ते हैं तो इसके अंदर भी ये प्रॉपर्टी आ जाती थी कि छोटी-छोटी चीजों को अट्रैक्ट कर लेता था। आगे देखेंगे कि इस पे प्लस आता, माइनस आता या क्या आता है, लेकिन ऐसा इसके अंदर गुण प्रॉपर्टी डेवलप हो जाती थी कि ये छोटे फेदर को, डस्ट पार्टिकल को, इन छोटे-छोटे टुकड़ों को अट्रैक्ट कर लेता था। वहीं से, क्योंकि इसका जो अंबर का जो नाम है, जो कि आप देखें ग्रीक में, जो ग्रीक साइंस, अ, साइंटिस्ट थे थेल्स ऑफ मिलेटस 1600 बीसी में, उन्होंने ये देखा था। तो उस समय ग्रीक में क्या है कि ग्रीक अंबर का जो नाम है ग्रीक, ग्रीक में वो इलेक्ट्रॉन है। देखिए स्पेलिंग थोड़ी अलग है, इसी नाम से, क्योंकि ये शुरुआती दौर में देखा गया तो इसी इलेक्ट्रॉन को पिकअप किया गया और फिर हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन नाम रख दिया, इलेक्ट्रिसिटी नाम रख दिया, और इसी तरह के वर्ड इलेक्ट्रिक फोर्स, सारे वर्ड्स इसी से डेवलप हो गए। तो ये थोड़ा आइडिया हमको मिल जाता है कि Electron Naam Kaha se Aya, क्योंकि इसमें अंबर नाम का मटेरियल था और ग्रीस में अंबर को इलेक्ट्रॉन के नाम से जानते थे। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, ये इंटरेस्टिंग बात हो गई। अब Electromagnetism, देखिए शुरू में ये सोचा जाता था कि इलेक्ट्रिसिटी या चार्ज का मामला और मैग्नेटिज्म का मामला दोनों मामले अलग-अलग हैं, लेकिन जब फर्दर साइंस डेवलप हुई तो ये दिखाई पड़ा कि ये एक सिक्के के दो पहलू हैं, यानी ये दो अलग-अलग चीजें नहीं हैं, आपस में इंटरलिंक्ड हैं। मतलब अगर Electric Charge रुका हुआ है, देखिए मैं आपको समझाता हूं, अगर कोई चार्ज रुका हुआ है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करता है। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा देखेंगे, और यही चार्ज अगर मूव कर रहा है, लिख देता हूं यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्म मोशन मतलब एक्सेलरेशन नहीं है इसमें, तो इस समय ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी पैदा करता है और मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा करता है। ये क्या है? मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड बेटा। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड तो मैंने लिख ही दिया था, जिसे मैं ईएफ के नाम से बता रहा हूं। तो अगर कोई चार्ज रुका है तो केवल इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा कर रहा है, अगर वो चल रहा है यूनिफॉर्म मोशन में, एक्सेलरेशन जहां जीरो है, उस समय वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा कर रहा है। है चार्ज वही, हीरो वही है। और तीसरी कहानी, जहां पर ये चार्ज मूव कर रहा है और एक्सेलरेशन हमारा जीरो नहीं है, यानी एक्सेलरेटेड मोशन है। यहां पे लिख भी देता हूं जैसे आपके दिमाग में बात आ जाए, एक्सेलरेटेड मोशन है, उस समय ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी पैदा करता है, मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा करता है, साथ में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकालता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिसे शॉर्ट में हम ईएम वेव्स भी बोल देते हैं। तो ये कहानी, लेकिन इसमें हीरो कौन है? Hero is electric charge. तो ये बात जो पहले सोची जाती थी कि charge, electricity, electric charges, electric field और मैग्नेटिज्म दो अलग-अलग बातें हैं, ये बेसिकली दो अलग बातें नहीं हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जो मैंने बताया कि Electric Charge से ही पूरी कहानी डेवलप होती है। इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड चल रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म मोशन में, एक्सेलरेटेड मोशन है तो आपका बन जाएगा electromagnetic waves. Hence electricity and magnetism are studied together as electromagnetism. और जब इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को आप साथ-साथ पढ़ते हैं तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। तो ये बात भी आपको समझना चाहिए, क्योंकि पूरी जो मोटे तौर पे जो पहली किताब है, काफी चैप्टर उसके, उसका हीरो आपका Electric Charge ही है। उसी का कारस्तानी है कि डिफरेंट डिफरेंट चीजें हमें देखने को मिलेगा अप टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो इसलिए इस हीरो को पहचानना बहुत आवश्यक हो जाता है। अब देखिए, अब जो नए-नए, अ, रिसर्चेस हुए हैं उनमें ये देखा गया है कि जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज हम मानते हैं, आपको पता ही है अब तक पहुंच गए हैं क्लास ट्वेल्थ में, तो, तो उसके अंदर और भी चार्जेस छोटे-छोटे मेसॉन्स और फलाना धमाका और भी काफी चीजें पता कर ली गई हैं। लेकिन हमारी स्टडी के लिए, क्लास ट्वेल्थ के लिए या कॉम्पिटिटिव एग्जाम नीट या जेई के लिए, हम लोग Electric Charge जो है इलेक्ट्रॉन पे पाए वाले जाने वाले चार्ज को ही फंडामेंटल चार्ज मानते हैं, सबसे छोटी यूनिट चार्ज की मानते हैं। इससे छोटी यूनिट हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे इस लेवल की स्टडी के लिए। तो सबसे जो फंडामेंटल या बेसिक यूनिट हमारे पास है वो इलेक्ट्रॉन पे पाया जाने वाला चार्ज है। वो कितना होता है? 1.6 point six into ten की power minus nineteen coulomb. Coulomb is the unit of electric charge. ये जो Electric Charge होता है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, आपको दिख रहा होगा, और इसकी एसआई यूनिट कूलाम है जो आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। तो ये जो चार्ज होता है, ध्यान रखिएगा, वो एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है किसी मटेरियल की। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? जिससे समझ लीजिए उसकी पहचान बनने वाली, इसे मैं बोलूं सेब मीठा होता है, तो जो मीठापन है वो सेब है। अगर ये इसका इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, या मिठाई मीठी होती है, कड़वी मिठाई थोड़ी खाता है कोई, या किसी ने देखी थोड़ी है। तो इसलिए इंट्रिंसिक का मतलब उसका आत्मिक गुण, यानी हम जिससे पहचान करते हैं कि मीठापन मतलब मिठाई, कड़वी मिठाई नहीं मिलेगी आपको। इसी तरीके से ये intrinsic property of the material होती है जिसके ऊपर ये चार्ज आता है। ये प्रॉपर्टी है, एक गुण है, ध्यान रखेंगे हम लोग। और, अ, आगे भी बात करेंगे तो electric charge gives rise to electric force between various objects. Various object के बीच में जो Electric Charge आ जाता है वो आपको इलेक्ट्रिक फोर्स, वो अट्रैक्शन रिपल्शन किसी का हो सकता है, वो डेवलप करने की क्षमता रखता है। आगे बात करते हैं Electrostatics. हमारा ये जो Chapter 1 और Chapter 2 है, electric charges and fields and electric potential and capacitance, ये Electrostatics में आता है। तो यहां पर मोटे तौर पे हम समझें तो जब चार्ज हमारा रेस्ट पर रहता है, चार्ज एट रेस्ट, उस समय हम इसकी चार्ज एट रेस्ट, उस समय ये क्या प्रॉपर्टी शो करता है, उन चीजों का हम जिसमें स्टडी करते हैं उसको हम Electrostatics बोलते हैं। Chapter 3 जो है उसे बोलते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी, वहां चार्ज मूव कर रहा होता है, तो जहां पर रुका रहेगा वहां का मामला Electrostatics में आने वाला है। एक कदम और आगे बढ़ते हुए two kinds of electric charge. देखिए, अगर आप सोचें कि भाई हमारे पास दो ही तरह के Electric Charge क्यों माने जाते हैं, क्या हम एक तरह का Electric Charge मान लेते तो काम ना चलता क्या, या हम तीन तरह का क्यों नहीं मान लेते हैं चार्ज? तो इसकी बड़ी सुंदर सी स्टडी है। स्टडी क्या है, एक्सपेरिमेंट है कि क्या करते हैं, एक ग्लास रॉड को आप सिल्क के कपड़े में रगड़ के टांग दीजिए। ये मैंने समझ लीजिए सिल्क का कपड़ा है, डायग्राम बहुत अच्छा नहीं बनेगा, और इसमें एक रॉड यहां पर ग्लास रॉड है, ये ग्लास रॉड है जो सिल्क के कपड़े से रगड़ी गई है। सिल्क मान लीजिए, ये सिल्क का कपड़ा है, इस पे टंगी हुई है। तो जब ग्लास रॉड सिल्क से हम रगड़ते हैं तो इस पे प्लस चार्ज आ जाता है। ये हमको और आपको पता होना चाहिए। अब उसी तरह की एक, एक दूसरी ग्लास रॉड पकड़ी, सिल्क के कपड़े से रगड़ा और इसके पास हम लेके आए, तो हम क्या देखते हैं कि जब हम इसको पास लेके आते हैं तो इन दोनों में रिपल्शन होता है, ये इधर भागती वो उधर भागती है इस समय।
तो ये क्या हो गया? रिपल्शन। अब दूसरा इसी तरीके से प्लास्टिक की रॉड लाते हैं जो हम ऊल से रगड़ के लगते हैं, ऊनी कपड़े से रगड़ा प्लास्टिक वाली रॉड को और उसको हम पास में लाते हैं। तो जो प्लास्टिक की रॉड होती है, प्लास्टिक, और मैं यहाँ ग्लास रॉड लिख देता हूँ जिसे आप समझ पा, समझ पाए, इसके ऊपर निगेटिव चार्ज होता है तो ये अट्रैक्ट होती है इसकी तरह। यहाँ होगा रिपल्शन और यहाँ हो गया अट्रैक्शन। तो यहाँ से क्या बात आपको सूझी? आपको ये बात सूझी कि अट्रैक्शन है और रिपल्शन है, यानी अगर एक ही तरह का चार्ज होता तो फिर एक ही चीज मिलती ना, या तो अट्रैक्शन ही मिलता क्योंकि दोनों पे एक ही चीज है, तो या तो अट्रैक्ट करें या रिपेल करें, दोनों में से कोई एक चॉइस रहती। लेकिन यहाँ हमने देखा कि ये जो ग्लास रॉड टंगी है इसमें दो प्रकार के गुण हैं, वो अट्रैक्शन भी करता है तो रिपल्शन। तो कम से कम हमारा दो तरह के चार्ज हमको चाहिए कि भाई अट्रैक्शन के लिए कोई और चार्जर रिस्पॉन्सिबल होंगे और रिपल्शन के लिए कोई और चार्जेस रिस्पॉन्सिबल होंगे। तो दो की संख्या पकड़ ली गई। अब दो की संख्या जब पकड़ी गई तो अब तीन क्यों नहीं? इसलिए तीन क्यों नहीं क्योंकि हमने जब ये दो माना तो हमारे जितने फिनोमिना हो रहे थे उन सबको हम एक्सप्लेन कर पाए। Physics में अननेसेसरी कोई लॉ नहीं बनाया जाता, क्लास 11 में भी आपने सीखा है, जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं उसी में से पहले हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। जब असफल होते हैं तो नए लॉ बनाते हैं। यूनिफिकेशन वगैरह आपने देखा होगा, या मिनिमम लॉज होने चाहिए। तो दो चार्जेस हमने पकड़े और दो चार्ज से हम ये साबित कर पाए कि जो भी फिनोमिना हो रहा है वो सब बराबर है, एक्सप्लेनेबल है। तो हमें तीसरी चार्ज की जरूरत नहीं पड़ी। भविष्य में क्या तीसरा चार्ज पैदा हो सकता है, ये समय बताएगा, कोई नहीं जानता, क्योंकि साइंस तो हमेशा डेवलप होती रहती है। ये बात आपकी पकड़ में आ गई होगी कि आखिर दो चार्ज ही क्यों। तो ये दो चार्ज वाली कहानी हो गई। और शुरुआती दौर में वैसे तो मॉडर्न चार्जेस का जनक हम लोग बेंजामिन फ्रैंकलिन को मानते हैं, लेकिन उससे पहले ये सब जो बातें कर रहे थे वो सब थे अबाउट हंड्रेड ईयर्स एगो चार्ल्स डुफे। तो चार्ल्स डुफे भी इस पे काम कर रहे थे, जो वो बातें बता रहे थे। तो इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि दो चार्जेस की कहानी किस रूप में सामने आती दिखती है। अब उसके बाद फंडामेंटल लॉ ऑफ Electrostatics क्या है? आप जानते हैं कि जो लाइक चार्जेस होते हैं वो रिपेल करते हैं। लाइक का मतलब एक जैसे, प्लस प्लस हैं तो रिपेल करेंगे, ये फंडामेंटल, और प्लस माइनस है तो अट्रैक्ट करेंगे, और माइनस माइनस है तो लाइक चार्जेस अगेन हो गए, ये रिपेल करेंगे आप, और माइनस प्लस है तो भी इसके अंदर अट्रैक्शन होगा। ये fundamental, fundamental law of Electrostatics है, यानी ये होके रहेगा, कुछ भी गणित हो रही हो, <laughs> कुछ भी हो जाए, लेकिन ये होना तय। तो ये फंडामेंटल लॉ है, इसको भी ध्यान रखिए, कभी कोई पूछ पाछ ले एग्जाम, बोर्ड एग्जाम में तो आप ना हिलें। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्लाइड है, कभी-कभी जब ये पूछा जाता है विट्रस चार्ज या रेजोनेंस चार्ज, तो हम ध्यान नहीं दे पाते क्योंकि पूरी किताब पढ़ के जाते हैं जब एग्जाम होता है, काफी कुछ पढ़ लेते हैं, तो ये छोटी बात हमारे दिमाग से स्लिप कर जाती है। और कभी-कभी ये पूछ लेते हैं कि विट्रस चार्ज क्या होता है या रेजोनेंस चार्ज क्या होता है। एमसीक्यू में आ जाए या एक नंबर में आ जाए तो आपको ये पता होना चाहिए, बड़ी सरल सी बात है। क्या हुआ, जब चार्ल्स डुफे साहब एक्सपेरिमेंट कर रहे थे या वो कोशिश कर रहे थे कि चार्जेस का हम नाम दे सकें, तो वे जान गए थे कि दो तरह के चार्ज तो होते हैं साहब, उसके बिना काम ना हो पाएगा अपना। अब किसी को कुछ चार्ज वन चार्ज टू बोलना था, तो चार्ज वन किसको बोला जाए या चार्ज टू, ये उन्होंने अपनी तरीके से डिफाइन कर दिया। कैसे डिफाइन किया? उन्होंने कहा कि अगर हम ग्लास रॉड को सिल्क के कपड़े पर रगड़ेंगे तो ग्लास रॉड पर जो चार्ज आएगा वो विट्रस चार्ज है। बात पकड़ में आ रही है ना? ग्लास को, ग्लास रॉड को सिल्क पे रगड़ा, ग्लास पे जो चार्ज आ गया उसको उन्होंने बोला भाई विट्रस चार्ज बोलना, बड़ी अच्छी बात। अब उसके बाद उन्होंने कहा the charge developed on umber, umber जो अभी मटेरियल आपको दिखाया था, उसको अगर आप ऊल एक ऊनी कपड़े पे रगड़ते हैं तो अंबर पर जो चार्ज आएगा उसको रेजोनेंस चार्ज बोल देंगे हम लोग। समझ गए? ग्लास रॉड पे आने वाला प्लस हो गया जो रगड़ा था सिल्क से, और अंबर को ऊल से ऊनी कपड़े पे रगड़ा तो अंबर पे आने वाला चार्ज रेजोनेंस चार्ज। इस तरह से बातें आगे बढ़ी। लेकिन अब गड़बड़ क्या हो गई कि ये जो इन्होंने नाम दिए थे बड़े कंफ्यूजिंग हो गए, कंफ्यूजिंग हो गए। क्यों? क्योंकि ग्लास रॉड को जब हम सिल्क से रगड़ते हैं तो प्लस चार्ज आ जाता है, लेकिन ग्लास रॉड को कै-, कुछ, कुछ मटेरियल ऐसे हैं जो अभी सीरीज में आप देखेंगे कि उनसे रगड़ने पर आप ग्लास रॉड पर जो चार्ज पाते हैं वो निगेटिव हो जाता है, यानी रेजोनेंस चार्ज हो जाता है। ग्लास रॉड एक बार रगड़ी तो पता लगा विट्रस चार्ज जो प्लस को ये कह रहे थे, और उसी ग्लास रॉड को किसी और मटेरियल से रगड़ दिया तो उस पर आ गया रेजोनेंस चार्ज यानी निगेटिव चार्ज। तो ये बड़ा कंफ्यूजन हो गया कि हम भाई इस चार्ज को कैसे पकड़ेंगे, क्योंकि कभी तो ये उसी मटेरियल पे कभी आपका विट्रस चार्ज आ रहा है और उसी मटेरियल पे किसी और से रगड़ने पर रेजोनेंस चार्ज आ रहा है, तो ये कंफ्यूजन हो गया। तो ये कहानी इनकी, ये गणित इनकी, ये थ्योरी इनकी ज्यादा लंबी चल नहीं पाई क्योंकि इसमें भसड़ हो गई, कंफ्यूजन पैदा हो गया। बात पकड़ में आई होगी आपको। अब मॉडर्न चार्ज की बात की थी बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, जो आगे दिखेगा वहां वो अभी तक चली आ रही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो ये बात आप समझें, कभी एग्जाम में पूछ लिया जाए कि वेट्रस चार्ज और रेजिनस चार्ज क्या है, तो प्यार मोहब्बत से ये लिख दीजिएगा, ये जाने रही है, इंटरेस्टिंग फैक्ट है और इंपॉर्टेंट भी पड़ जाता है। अब आगे बात करते हैं, देखिए पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज। अब ये बेंजामिन फ्रैंकलिन जो मॉडर्न चार्जेस के जनक कहे जाते हैं, 1706 से लेकर 1790 के बीच में, इन्होंने जो विट्रस और रेजिनस चार्ज में घपला था, कंफ्यूजन था, उसको दूर कर दिया प्लस माइनस चार्ज से। तो उन्होंने कहा क्या, कन्वेंशन लिया, भाई किसी को प्लस या माइनस दे रहे हैं तो ये मानेंगे ही, हम नाम रख रहे हैं ना, तो किसी का कुछ भी, मेरा नाम अरविंद है, आपका नाम किसी लड़की का प्रियंका हो सकता है, किसी लड़के का राहुल हो सकता है, वो तो नाम रखने की बात है, मम्मी पापा ने कौन सा कन्वेंशन ले लिया। तो the charge developed on a glass rod when rubbed with silk is called positive charge. इन्होंने कहा कि ग्लास रॉड को जब हम रगड़ते हैं सिल्क से तो उस पे आने वाला चार्ज हम पॉजिटिव बोलेंगे, ठीक। और the charge developed on plastic rod when rubbed with wool is called negative charge. तो यहां पर प्लस और माइनस चार्ज का मामला सामने आ गया, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, दो चार्ज आ गए मॉडर्न थ्योरी ऑफ चार्ज की बात। अब एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, ये घटना अगर हम लोगों ने देख ली, सीख ली, समझ ली, तो ये देखिए कुछ चार्जेस के नाम है जिससे आपको बड़ी अच्छी तरीके से सारी बात समझ में आए कि two kinds of charges developed on rubbing. अब ग्लास रॉड को सिल्क से रगड़ेंगे तो ग्लास रॉड पे प्लस है, सिल्क पे नेगेटिव है। इसी तरीके से देखिए ये कैट स्किन को इबोनाइट से करेंगे, इस पे प्लस, इस पे माइनस, और बाकी अंबर की बात कर लें तो अंबर पे नेगेटिव और वूलन क्लोथ पे पॉजिटिव। इसी तरह आप इसको टेबल को क्या हमें याद करना होता है, तो नॉर्मली ये पूछा नहीं जाता है, लेकिन अगर आपके पास याद करने की क्षमता है तो कर लीजिए, कोई बुराई नहीं है, कहीं टपके तो आप संभाल लेंगे आप। और देखिए ये यहां पर एक सीरीज बनाई गई शुरुआती दौर में, और इस सीरीज में कहा गया देखिए earlier is positive and later is negative. इसका मतलब क्या है कि अगर हम फर को ग्लास से एक नंबर चार नंबर ये लिखा है, एक को चार से रगड़ देंगे, यानी फर ग्लास को फर से रगड़ेंगे, ग्लास को फर से रगड़ेंगे तो ग्लास पे आ जाएगा आपका निगेटिव चार्ज और फर पे पॉजिटिव, क्योंकि फर पहले पड़ रहा है, ग्लास इस सीरीज में पीछे है, जो पहले प्लस ले लेगा, जो बाद वाला माइनस। अब इसी ग्लास को अगर हम देखिए, इसी ग्लास को सिल्क से रगड़ दें तो इस समय ये प्लस हो जाएगा और ये निगेटिव, क्योंकि जो इस ग्लास सिल्क में जो सीरीज में पहले है वो पॉजिटिव ले लेगा और सीरीज में जो बाद में पड़ रहा है वो निगेटिव ले लेगा। तो ये सीरीज बना दी गई। थोड़ा आइडिया मैंने दे दिया कि इस सीरीज का मामला क्या है, है ना। <laughs> तो आगे चलते हैं और समझते चलते हैं, जैसे पूरी बात में अच्छी तरह समझ में आती रहे। अब electronic theory of Frictional Electricity, अब नई थ्योरी जो इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी आई Frictional Electricity की, वो क्या थी? तो यहाँ पर लिखा है electronic theory of Frictional Electricity ये थी कि जब हम किसी मटेरियल को समझ करिए ग्लास रॉड है, ये सिल्क है, इसको जब हम रगड़ते हैं तो रगड़ने की वजह से, क्योंकि ग्लास रॉड पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ग्लास रॉड से कुछ इलेक्ट्रॉन फ्रिक्शन की वजह से टूट कर इसमें आ गए। जब इसमें आ गए तो इसमें इलेक्ट्रॉन कम हो गए, ये पॉजिटिव चार्ज, इसमें इलेक्ट्रॉन बढ़ गए तो नेगेटिव चार्ज। ये Frictional Electricity की बात की गई, आप समझ पा रहे होंगे। ग्लास रॉड को, ये रॉड समझ लीजिए, इस रॉड को हमने सिल्क के कपड़े पर रगड़ा और इससे इलेक्ट्रॉन निकलकर इसमें चले गए, तो इसमें निकल गए तो कम हो गए तो प्लस हो गया, और इसमें और अधिक हो गए, इससे गए ना तो ये नेगेटिव हो गया। इसी को बोलते हैं frictional electronic theory of Frictional Electricity. अब electric origin of friction forces क्यों बोलते हैं? मतलब ये जो फ्रिक्शनल एक्टिविटी हमने की, इससे चार्ज डेवलप हुआ, इसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक ओरिजिन का क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमें पता है कि कोई भी इलेक्ट्रॉन निकलेगा या कहीं आएगा तो इलेक्ट्रॉन किसी चार्ज को, चार्ज पर फोर्स लगाने के लिए कोई चार्ज ही चाहिए हमको। किसी भी चार्ज पर प्लस या माइनस पे अगर हम कोई फोर्स लगाना चाहते हैं तो हम कैसे फोर्स लगाएँगे? किसी चार्ज की मदद से ही फोर्स लगाएँगे। एक चार्ज दूसरे चार्ज पे फोर्स लगा सकता है और कोई चीज फोर्स नहीं लगाएगी। तो अगर हमने इसको घिसा और इससे इलेक्ट्रॉन निकले, यानी ये जो इलेक्ट्रॉन निकले हैं इसने फोर्स लगाया कि निकल आओ मेरे पास आ जाओ, तो वो किस ओरिजिन का होगा? वो होगा इलेक्ट्रॉनिक ओरिजिन का, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को खींचने की ताकत किसमें है? किसी चार्ज के अंदर ही है। <laughs> तो ये बात समझ लेना चाहिए हमको। इसीलिए बोलते हैं कि जो फ्रिक्शनल फोर्सेस हैं वो किस ओरिजिन के हैं? वो इलेक्ट्रिक ओरिजिन के हैं, चार्ज वाले ओरिजिन के हैं। समझ में आ गई बात। अब देखिए नोट क्या है, ये आपसे सवाल अक्सर पूछा जाता है और कई तरह के आगे के एग्जाम में भी पूछा जाता है, क्योंकि जब किसी पर आप देखो, जब किसी पर आप इलेक्ट्रॉन डालोगे, है ना, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आएँगे, तो इलेक्ट्रॉन एक प्रॉपर्टी है, तो किसी पार्टिकल के ऊपर इलेक्ट्रॉन होगा ना, तो इलेक्ट्रॉन का मास भी होता है। तो जब कोई चीज आप इलेक्ट्रॉन कहीं यहाँ पे डाले आपने, तो इसका मास आपने इंक्रीज कर दिया, इलेक्ट्रॉन आया तो थोड़ा सा और मास बढ़ गया। तो जब कोई चीज निगेटिवली चार्ज होती है तो उसका मास बढ़ जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन आते हैं। और जब कोई चीज पॉजिटिवली चार्ज होती है, पॉजिटिव चार्ज होने का क्या मतलब है? पॉजिटिव चार्ज होने का मतलब है कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन आपने बाहर कर दिए हैं। जब इलेक्ट्रॉन निकाले हैं तो कुछ मास, इलेक्ट्रॉन का मास निकाला है, तो इसका मास क्या हो जाएगा? घट जाएगा। बात पकड़ में आ रही होगी। कोई निगेटिवली चार्ज है तो मास बढ़ा, कोई पॉजिटिवली चार्ज है तो मास घटा।
ये आपसे पूछ लेते हैं कि किसी को हमने निगेटिवली चार्ज कर दिया, मास घटेगा या बढ़ेगा, तो आप इस लॉजिक से बड़े प्यार से कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब जाएगा तो अपने मास के साथ जाएगा, कहीं जाएगा तो मास भी ले जाएगा तो मास ऐड हो जाएगा, सिंपल सी बात है। खैर एक कदम और, अब देखिए यहां पर Conductors And Insulators, ये बड़े अच्छे तरीके से आप जानते हैं कि कंडक्टर्स वो मटेरियल होते हैं जिसमें Electric Charges का फिजिकल मूवमेंट हो सकता है। फिजिकल मूवमेंट मतलब है कि ये इलेक्ट्रॉन है तो ये वाकई में चल सकता है, यहां से यहां जाएगा, तो इसे बोलेंगे कंडक्टर। और इंसुलेटर क्या है? इंसुलेटर वहां है जहां पर जो चार्जेस होते हैं उनका फिजिकल मूवमेंट पॉसिबल नहीं होता, तो वो इंसुलेटर हो गए। और बाकी कंडक्टर में आप जानते हैं एल्युमिनियम है, कॉपर है, लोहा, चांदी और भी कह सकते हैं कंडक्टर हैं। और इंसुलेटर में प्लास्टिक है, लकड़ी है, ये सब आपके इंसुलेटर्स हैं। ये आप बहुत जमाने से जानते हैं, कुछ बताने की स्पेशल जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कोर्स में है इसलिए पूरी चर्चा होनी चाहिए। अब देखिए अर्थिंग एंड सेफ्टी। अब अर्थिंग क्या होता है कि किसी भी डिवाइस को हम जब हम अर्थ से कनेक्ट, ये अर्थ का सिंबल है, इस तरह से अर्थ मनाया जाता है, दिस इज अर्थ. और किसी भी कंडक्टर को या किसी भी सर्किट में जब हम उसको अर्थ, ये कंडक्टर ले लीजिए आप, कंडक्टर, ठीक, कंडक्टर, अब इस कंडक्टर को हम जब अर्थ से कनेक्ट करते हैं तो इसे अर्थिंग बोलते हैं। अगर किसी कंडक्टर पर कोई चार्ज है, सपोज करिए निगेटिव चार्ज है, तो ये निगेटिव चार्ज अर्थ करने के बाद सारे निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर, अर्थ के अंदर चले जाते हैं, और उसके बाद इस पे कितना चार्ज मिलेगा, न्यूट्रलाइज्ड हो जाएगा, नेट चार्ज जीरो हो जाएगा। अर्थ से इलेक्ट्रॉन, और अगर ये पॉजिटिवली चार्ज है, देखिए ऐसे देख लीजिए, और फिर आपने अर्थिंग कर दी, तो फिर क्या होगा, यहां से इलेक्ट्रॉन अर्थ से आएगा और सबको न्यूट्रलाइज कर देगा। अल्टीमेटली जो आपको चीज मिलेगी इसका नेट चार्ज आपको जीरो मिलने वाला है। यानी अगर निगेटिव है तो सारे निगेटिव चले जाएंगे अर्थ के अंदर, और अगर पॉजिटिव है तो इधर से पॉजिटिव आ जाएगा। कोई चीज रोक के रखने वाली हो तो बात अलग है, मतलब कहीं से आपने पकड़ा हो कुछ तो वो एक अलग बात है कि इस चार्ज को बाउंडेड चार्ज कर दें तो जाने में मुश्किल हो या ना जाए, वो अलग बात है। तो अर्थिंग क्यों की जाती है? सेफ्टी के लिए। जैसे कोई मान लीजिए टेबल फैन है आपके पास, कूलर है, कोई भी ऐसी चीज है जिसको आप छू सकते हैं, तो जब आप छुएंगे और उसकी अर्थिंग अगर नहीं है तो चार्जेस या करंट कौन सा पाथ फॉलो करती है? लीस्ट रेजिस्टेंस का, जहां पर उसको रुकावट कम हो, तो हमारे शरीर से फ्लो कर जाएगी, क्योंकि जो सर्किट है उसमें ज्यादा रेजिस्टेंस है, उसकी जगह अगर कहीं पे लीकेज है करंट का, कहीं पे शॉर्ट सर्किट है, तो हमसे करंट जाएगी और हमें झटका लगेगा और हम थ्रेट टू डेथ हो जाएगा मामला, लाइफ को थ्रेट मिल जाएगा, है ना। अब उस समय अगर हमने उसको लगा रखा है अर्थ से, तो अर्थ कितना रेजिस्टेंस दे रहा है? शून्य, कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है इसको जाते वक्त। तो हम अगर उसको छुएंगे तो भी हमसे करंट नहीं जाएगी, क्योंकि हमसे कम रेजिस्टेंस का पाथ ड्यू टू अर्थिंग अवेलेबल है। वो अर्थ में चले जाएंगे, इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रिसिटी जो भी है वहां पास हो जाएगी, तो हम सेफ हो जाएंगे। इसीलिए जिन चीजों को हम छू सकते हैं वहां पे अर्थिंग की जा सकती है। जैसे सीलिंग फैन है या ट्यूबलाइट है, उनको अर्थ करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उनको उछल के जबरदस्ती चोरी कोई छूता है, कोई बदमाशी कर रहा बात अलग है, <laughs> नॉर्मल नहीं छूता। लेकिन जिन चीजों को हम छू सकते हैं, कंप्यूटर है या आपका टेबल फैन है या जो भी गीजर है, गीजर के बोल रहा हूं, मिक्सी है, जो भी इस तरह के डिवाइसेस है, रेफ्रिजरेटर है, जिनको हम छूते रहते हैं, वहां पर अर्थिंग का बड़ा काम का रोल होता है, जो आप समझ पाए होंगे। चलिए एक कदम और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब method of charging of a body, किसी भी बॉडी को अगर हमें चार्ज करना है तो बेसिकली तीन मोटे-मोटे तरीके हैं जिससे हम उस बॉडी को चार्ज कर सकते हैं। पहला क्या है? चार्जिंग बाय फ्रिक्शन। अभी हमने देखा कि ग्लास रॉड को हमने सिल्क पे रगड़ा, ग्लास पे आ गया था पॉजिटिव चार्ज, बढ़िया। दूसरा चार्जिंग बाय कंडक्शन और कॉन्टैक्ट। अगर कोई मान लीजिए प्लस चार्ज किसी में है, कोई न्यूट्रलाइज है, कोई चार्ज नहीं है, अब इन दोनों को हम छुआ दें आपस में, तो कुछ चार्ज इसमें भी आ जाएगा, कुछ चार्ज इसमें भी आ जाएगा। तो ये ड्यू टू कॉन्टैक्ट हो गया कि हम छू कर चार्ज को आदान प्रदान करा रहे हैं, है ना। और एक तो हमने फ्रिक्शन वाला देखा ही था, घिसा और प्लस आ गया, या किसी पर माइनस भी आ सकता है। तीसरी कहानी क्या है कि हम लोग बिना घिसे फ्रिक्शन के, बिना कांटेक्ट किए हम किसी बॉडी को चार्ज कर सकते हैं। इसे बोलते हैं मेथड ऑफ इंडक्शन। कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए Basic Properties of Charge, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो चार्ज हमने पढ़ा है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन पे पाया जाता है चार्ज, है ना, और भी जगह पाया जाता है, तो उसमें क्या बेसिक प्रॉपर्टीज हैं। तो तीन बेसिक प्रॉपर्टी देखेंगे, additivity, quantization and conservation of charge. चलिए देखते हैं इसको हम लोग। तो पहली चीज पकड़ते हैं हम लोग एडिशन ऑफ चार्जेस। एडिशन में हम चार्जेस को विथ साइन जोड़ सकते हैं और घटा सकते हैं, जोड़ते ही हैं वैसे। जैसे मान लीजिए यहां पर कलर को बदल लेना चाहिए, इसमें पता नहीं ये कितना आपको दिख रहा होगा, तो मैं दोबारा बनाता हूं, रेड कलर ब्लैक पे थोड़ा कम दिखता है। तो यहां पर मान लीजिए प्लस क्यू वन था, माइनस क्यू टू है और प्लस क्यू थ्री है। तो इसका जो नेट चार्ज होगा बेटा जी, वो नेट चार्ज कितना होगा, प्लस क्यू वन, सबको जोड़ दीजिए विथ साइन क्यू थ्री। यानी मैं आपसे अगर बोलूं कि इसमें माइनस टू माइक्रोकुलाम है, प्लस थ्री माइक्रोकुलाम है और यहाँ पे माइनस टेन माइक्रोकुलाम है, तो इसका नेट चार्ज बताओ। तो नेट चार्ज आप बताने में क्या करेंगे, इन तीनों को विथ साइन जोड़ देंगे, तो माइनस टू, फिर प्लस तीन माइक्रोकुलाम और फिर जहां तक माइनस टेन माइक्रोकुलाम, तो माइनस बारह, बारह में तीन गए तो नौ, माइनस नौ माइक्रोकुलाम इस पे नेट चार्ज है जो कि हम लिख सकें। तो इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, एडिटिविटी ऑफ चार्ज, यानी चार्जेस विथ साइन आपस में जोड़े जा सकते हैं, ये इसका प्रॉपर्टी है। अब ऐसा मत समझिए कि हर चीज आपस में जोड़ी जा सकती है, नहीं, जो जोड़ी जा सकती है वही जोड़ी जा सकती है। खैर, अब, अ, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, क्वांटाइजेशन का मतलब क्या है कि हमने ये देखा और समझा है कि इलेक्ट्रॉन इज द बेसिक या फंडामेंटल यूनिट ऑफ चार्ज हमारी इस लेवल की पढ़ाई के लिए। तो किसी को हम आदान प्रदान करेंगे तो एक इलेक्ट्रॉन देंगे या लेंगे, या दो देंगे लेंगे, या दस देंगे लेंगे, या बारह लेंगे, या सौ हजार करोड़ लेंगे देंगे, लेकिन हम आधा इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकते क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन से कम का चार्ज होता ही नहीं है। या डेढ़ इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकते हैं क्योंकि एक के बाद अगला इलेक्ट्रॉन दोगे तो दो हो जाएगा। तो इस तरह आप जब भी किसी को इलेक्ट्रॉन देंगे या लेंगे वो इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में देंगे या लेंगे। तो इसी को हम बोलते हैं quantization of charge, N E, simple भाषा में। और एन की वैल्यू जैसे लिखिए zero plus minus one plus minus two, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन है तो निगेटिव चार्ज होगा और प्रोटॉन का जिक्र कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज, लेकिन वो पॉजिटिव। समझ में आया ना कि इलेक्ट्रॉन देना है तो एक दो तीन चार देंगे, आधा, सवा, पौन, 1.5, 0.5 इलेक्ट्रॉन पॉसिबल नहीं है। अगर मैं यहां आपसे बोलूं कि इससे हम आधा इलेक्ट्रॉन चार्ज निकाल रहे हैं तो ये गलत है, नहीं निकाल सकते हैं। हमें एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, दो निकालना पड़ेगा, आधा नहीं निकाल पाएंगे। तो इसी तरीके से जैसे इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, और कोई आपसे बोले कि मैं इस, इस पे जो चार्ज है वो है 0.8 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, तो क्या ये सही है? ये बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि ये गलत है क्योंकि ये आधे इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज है। देखिए ये संभव ही नहीं है। हमारे पास जो चार्ज यहां पर होगा या तो एक इलेक्ट्रॉन के बराबर होगा या दो, तीन, चार, पांच के, इसके बीच की संख्या नहीं आएगी। यानी charge is always a integral multiple of electron charge.
उसी में देना है, उसी संख्या में लेना है। Q is equal to N E, इसे बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, जो आप बात समझ गए होंगे। एक कदम और आगे बढ़ा लेते हैं हम लोग। देखिए अब आ जाता है अगला कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। तो कंजर्वेशन तो हम लोग बहुत क्लास से पढ़ते हैं, रट जाता है, neither be created nor be destroyed, है ना, कुछ ऐसा यहाँ भी। लेकिन थोड़ी सी बात और कि जब भी कोई आइसोलेटेड सिस्टम लेते हैं, आइसोलेटेड का मतलब दीन दुनिया से कुछ मतलब नहीं, एक ऐसा कमरा आपने बना लिया है, ना आप उससे निकलते हैं बाहर, ना किसी को अंदर आने देते हैं। सपोज करिए कि आपने ऑक्सीजन भी बंद कर दी है, सिलेंडर लेके ऑक्सीजन का बैठे हैं, मतलब कुछ भी नहीं आने देंगे बाहर से, रोशनी भी नहीं आने देंगे, जो है हमारा ही है, ना हम देंगे ना हम लेंगे, एक आइसोलेशन में है। उस समय हमेशा चार्ज कंजर्व रहते हैं, है ना। जैसे ये मान लीजिए यहां पर माइनस टेन माइक्रोकुलाम और प्लस टू माइक्रोकुलाम और प्लस थ्री माइक्रोकुलाम है, तो आपस में ये न्यूट्रलाइज भी हो, इसका जो नेट चार्ज है, नेट चार्ज कितना है बेटा, इसका नेट चार्ज है दस में से पांच निकाल दिया, पांच माइक्रोकुलाम, तो ये हमेशा माइनस पांच माइक्रोकुलाम बना रहेगा। आपस में ये दोनों मिल भी जाएंगे तो भी कोई समस्या नहीं, भाई इसमें माइनस टेन में तीन घुस गया तो माइनस सेवन बचा, कोई दिक्कत नहीं। तो net charge for an isolated system will be conserve. दूसरा, ना बनाया जा सकता है ना डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, केवल हम ट्रांसफर कर सकते हैं चार्जेस को। ये भी आप जानते हैं, कोई विशेष बात इसमें नहीं है। जो विशेष बात है वो आगे आपको दिखेगी, ये एग्जामिनेशन के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या होता है कि जब हम बोलते हैं ना कि ना हम चार्ज को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना हम उसको क्रिएट कर सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा जो बोलने का ताल्लुक है वो नेट चार्ज से है कि नेट चार्ज हम बना नहीं सकते, नेट चार्ज हम खत्म नहीं कर सकते, net charge will be same net. तो इसी वजह से पहली बात की जाती है कि आपसे पूछा जाता है एग्जाम में व्हाट इज पेयर प्रोडक्शन। तो ये जो पेयर प्रोडक्शन ऑफ चार्जेस है उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि electronic charge is conserved during the phenomena of pair production in which ये गामा फोटॉन, ये गामा रे है, ये एनर्जी है, गामा रे मतलब ये फोटॉन है और ये फोटॉन क्या होता है आगे आप पढ़ेंगे, ये एनर्जी है। तो एनर्जी से हम एक इलेक्ट्रॉन एक पॉजिट्रॉन बना सकते हैं। इस पे निगेटिव चार्ज होता है और इस पे प्लस चार्ज, इसी के बराबर ये मतलब मुझे ऐसे लिख देना चाहिए था, ये माइनस ई और ये प्लस ई। बात पकड़ में आ रही है? तो देखिए इस गामा रे से ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव हो चुका है, आप एक इलेक्ट्रॉन एक पॉजिट्रॉन बना सकते हैं, लेकिन इसका नेट चार्ज यहां भी जीरो था और माइनस ई प्लस ई मिलाएंगे तो भी नेट चार्ज जीरो होगा। तो यहां पर चार्ज तो आप बना सकते हैं लेकिन नेट चार्ज कुछ एडिशन नहीं कर पाएँगे, जितना माइनस बन रहा है उतना प्लस बन रहा है। तो ये इसी को बोलते हैं पेयर प्रोडक्शन, जोड़े में बन रहे हैं ना, इसीलिए इसको बोलते हैं पेयर प्रोडक्शन। तो जब भी आपसे पेयर प्रोडक्शन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाए, आप इस इस इक्वेशन को जरूर लिखिए और जो मैंने समझाया उसका भी हवाला दीजिए, तो बात कंप्लीट हो जाएगी। अच्छा, इसी तरीके से किसी चीज को खत्म करने की बात कि क्या हम चार्जेस को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, उसको भी बोलते हैं एनिलेशन ऑफ मैटर। एनिलेशन का, एनिहिलेशन का मतलब होता है विध्वंस होना, प्रलय होना। हिंदी समझते होंगे ना, विध्वंस हो गया, प्रलय हो गया। एनिलेशन ऑफ मैटर यानी कोई चीज खत्म हो जा रही है बड़े प्रचंड रूप से, प्रलय विध्वंस बड़ी बातें हैं। वो कैसे होता है? वो ऐसे होता है कि जब इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन आपस में बहुत तेजी से भिड़ते हैं, इधर से इलेक्ट्रॉन आ रहा है, इधर से पॉजिट्रॉन आ रहा है, प्लस ई चार्ज, और भिड़ते हैं तो उनके परखच्चे उड़ जाते हैं और क्या मिलता है, सब गायब हो जाता है, एनर्जी मिलती है, जादू टाइप। ये दोनों लड़े, ये दोनों मास वाले पार्टिकल हैं, आपस में लड़े और लड़के मास गायब हो गया, एक एनर्जी चली गई, समझ लो एक रोशनी निकली, बाकी सब गायब। तो वो क्या है, ये आपको मिल जाती है एनर्जी। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आप ये कह सकते हैं कि भाई इसमें तो मास था, इसमें भी इन दोनों में चार्ज था और ये मिले तो ये तो नो चार्ज, यहाँ पर क्या है, नेट चार्ज जीरो, एनर्जी में तो कोई चार्ज होता नहीं बेटा, तो यहाँ भी, भी तो नेट चार्ज जीरो था, यानी हमने नेट चार्ज नहीं घटाया, plus minus E plus E को जोड़ेंगे तो जीरो मिलेगा। तो नेट चार्ज में कोई घटोत्तरी बढ़ोतरी नहीं हुई, प्लस ई बना तो माइनस ई बना, इसी को हम प्लस ई घटा डिस्ट्रॉय हुआ तो एक माइनस ई भी डिस्ट्रॉय हुआ, इसी को बोलते हैं एनिहिलेशन ऑफ मैटर। ठीक, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो ये दोनों चीजें Basic Properties of Charge के अंदर ये काफी महत्वपूर्ण है जो आपको आनी चाहिए। चलिए एक कदम और आगे बढ़ा लेते हैं। और ये थोड़ा सा मुझे इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने कहा जब हम डिटेल वीडियो के जिक्र कर रहे हैं तो पूरी बातें मिले। ये डिफरेंस है चार्ज और मास में। हाँ जी, Electric Charge यहां देखिए लिखा हुआ है, ये इलेक्ट्रिक मास लिखा हुआ है। तो Electric Charge और मास में क्या डिफरेंस होता है ये भी समझ लीजिए, जिससे आपको अंदाजा रहे। तो देखिए Electric Charge में भी पॉजिटिव निगेटिव और जीरो, प्लस माइनस जीरो हो सकता है, लेकिन मास माइनस तो होता नहीं। Mass of a body is always positive, हमेशा पॉजिटिव होगा, निगेटिव नहीं होगा। Electric Charge is always quantized, Q is equal to N E पढ़ा था, लेकिन मास, जो मास का क्वांटाइजेशन है वो अभी तक स्टैब्लिश नहीं हुआ है। ठीक, वो अभी जब स्टैब्लिश होगा तब देखेंगे या नहीं होगा। तो Q is equal to N E तो होता है, लेकिन मास इज इक्वल टू कोई एन एम नहीं होता। ठीक, Charge on a body does not depend on speed. जो चार्ज है वो किसी स्पीड पर डिपेंड नहीं करती, जबकि जो मास ऑफ द बॉडी है वो स्पीड से बढ़ता है। ये ताल्लुक क्यों कहा जा रहा है, मैं एक फॉर्मूला लिख देता हूं, यहां शायद लिखा नहीं लिखा मालूम नहीं। ये एक फॉर्मूला होता है m is equal to m naught rest charge 1 minus v square upon c square. तो जैसे जैसे आप वेलोसिटी किसी मास का बढ़ाते हैं, कोई जैसे पेन है तो पेन का स्पीड आप बढ़ाते चले जाइए, और जब ये comparable to light of speed के बराबर जाता है तो ये टर्म हो जाता है आपका क्या, बड़ा, v ज्यादा हो रहा है तो ये टर्म बड़ा होगा तो 1 माइनस घटेगा तो डिनोमिनेटर छोटा हो जाएगा, एक में से ज्यादा बड़ी क्वांटिटी घट रही है, और ये छोटा तो टोटल क्वांटिटी बड़ी, तो यहां पर m की वैल्यू इंक्रीज होती जाती है। तो मास बेसिकली आप ध्यान से देखें तो हर जगह कांस्टेंट नहीं है। रफ्तार अगर है, स्पीड है और comparable to speed of light है तो मास काफी बढ़ जाएगा, बदलेगा। चार्ज नहीं बदलता है। किसी पर अगर टू ई चार्ज है तो उसको कितनी भी रफ्तार दे दो, स्पीड कितनी भी ज्यादा हाई कर दो, उसका चार्ज आपका टू ई ही बना रहेगा, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यही चीज वहां लिखी है कि मास की स्पीड बढ़ाने पर मास बढ़ जाता है और चार्ज की स्पीड बढ़ाने पर चार्ज पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये बात हमें समझ में आनी चाहिए बेटा। फिर मैं जरा रेड कलर ले लेता हूं और ये बात क्लियर हो गई। Charge is strictly conserve, charge हमारा स्ट्रिक्टली कंजर्व होता है। Mass is not conserve by itself as some of the mass may get change into energy. Einstein का फॉर्मूला देखा है आपने, E is equal to M C square. तो मास एनर्जी में तब्दील हो जाता है, चार्ज किसी चीज में तब्दील नहीं होता। चार्ज की कहानी अपनी अलग है। तो यहां पर मास एनर्जी में चेंज होगा तो प्योरली या स्ट्रिक्टली कंजर्व नहीं हुआ। अब electrostatic forces between two charge में भी अट्रैक्टिव रिपल्सिव, अट्रैक्शन या रिपल्शन कुछ भी हो सकता है। मास के अंदर तो हमेशा अट्रैक्शन ही होता है, रिपल्शन की तो कोई गुंजाइश है नहीं, तो हमेशा अट्रैक्टिव होगा। इसके बाद electrostatic forces between different charges may cancel out, क्योंकि अट्रैक्शन रिपल्शन दोनों है तो वो कैंसिल हो सकते हैं, जबकि यहाँ अट्रैक्शन ही अट्रैक्शन है मासेस के बीच में, तो इसलिए कैंसिल नहीं होंगे। A charge body always possess some mass, जो चार्ज बॉडी होती है उसमें कुछ ना कुछ मास होगा, क्योंकि भाई इलेक्ट्रॉन दिए हैं या लिए हैं तो मास आपने दिया है या निकाला है तो कुछ मास तो होना ही चाहिए। लेकिन जो मास वाली बॉडी है उस पे चार्ज होना जरूरी है क्या? जी नहीं। Net charge will be zero. कोई ये जैसे ले लें कि इसमें कोई नेट चार्ज नहीं है तो ये मास है, लेकिन चार्ज, नेट चार्ज शून्य है। नेट चार्ज की बात है, चार्ज तो होता ही है, इलेक्ट्रॉन होते ही हैं, लेकिन नेट चार्ज, ठीक।
आगे एक कदम और बढ़ाते हैं बेटा, ये मैंने आपको समझा दिया था, मतलब उसी से ताल्लुक रखते हुए। अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल है, वो भी निपटा लेते हैं और ये जो Part 1 है बड़े शानदार तरीके से खत्म हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसमें पूछा क्या है इस क्वेश्चन में। If a body gives out 10 की पावर 9 इलेक्ट्रॉन्स एवरी सेकेंड, हर सेकेंड 10 की पावर 9 इलेक्ट्रॉन ये दे रही है, how much time is required to get a total charge of 1 coulomb. तो 10 की पावर 9 इलेक्ट्रॉन्स ये कितने में मिल रहा है? एक सेकेंड में। तो चार्ज कितना मिल रहा है एक सेकेंड में? तो आप लिख सकते हैं क्या, इन 1 सेकेंड चार्ज कितना हो गया? चार्ज होता है Q is equal to N E, है ना। N E की जगह आप N तो आपको पता है इतने इलेक्ट्रॉन, 10 की पावर 9, और कितने इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज क्या होता है 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। 10 की पावर 9 यहाँ पे रख दे तो 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस टेन कूलाम, इतना चार्ज एक सेकंड में मिल रहा है। एक कूलाम चार्ज मिलेगा कितने में? तो एक सेकंड में इतना चार्ज, तो time, uh, time required to get a charge of 1.6 into 10 की power minus ten coulomb is equal to 1 second, यानी इतना चार्ज लेने के लिए एक सेकंड लगता है। अब एक कूलाम लेने के लिए अब टाइम रिक्वायर्ड लिख दीजिए, time required for 1 coulomb charge, तो कितना समय लगेगा? 1 अपॉन 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस टेन। तो वो यूनिटरी प्रिंसिपल एक के लिए कितना, तो 1 अपॉन दिस वन, बस। अब इसको जब डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 6.25 इंटू 10 की पावर 9 सेकेंड। काफी ज्यादा वक्त है, ये सेकेंड्स में आंसर है। अगर आप इसको चेंज करना चाहें बच्चों, मैं कलर भी बदल लेता हूं, व्हाइट कर लेता हूं, तो आप इसको अगर मान लीजिए ईयर्स में लिखना चाहें तो आप कैसे लिख सकते हैं, 6.25 इंटू 10 की पावर 9, 365 दिन एक साल में, 24 घंटे और 60 मिनट और एक में 60 सेकेंड। इससे आप डिवाइड मार दीजिए, जब डिवाइड मारेंगे तो ये, ये कितनी, ये वैल्यू कौन सी है, ईयर्स में।
और ये करीब करीब कितनी आ जाएगी? 198.18 ईयर्स। ये आंसर, यानी कि एक कूलाम चार्ज अगर लेना होगा तो आपको एक सौ अट्ठानबे साल करीब करीब इंतजार करना पड़ेगा अगर एक सेकंड में टेन की पावर नाइन कूलाम का चार्ज जा रहा है। तो ये कहानी थी और इसको आप देख भी लें। और जैसा मैंने बताया है कि अगर इस इनका प्रेजेंटेशंस जो मैंने पढ़ाया है इसका ये पीडीएफ चाहिए तो Arvind Academy Telegram Channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you very much. Part two जल्दी ही आएगा। Thank you, good luck to you, bye बेटा।